भाग साथ आरजे को ये कहने की हिम्मत किसी ने नहीं की कि वो बहुत बेसुरा और बिना सिर्फ पैर का गाती है आरजे आरजे टेबल पर चड़ गई पूरी धर्मशाला में उसकी आवाज गुँच रही थी जैसे जैसे उसकी एकसाइटमेंट बढ़ रही थी उसी के साथ उसकी आवाज करकश और तेज होती जा रही थी पल-पल उसकी आवाज का वॉल्यूम बढ़ रहा था जल्दी ही उसके आसपास का सामान हिलने लगा पर आरजे उसे इन सबसे क्या मतलब? वो अपनी ही धुन में गाय जा रही थी असल में चिला रही थी बिना किसी सुरके I fly like a bird, flow like wind I am RJ with charm I am cutie pie, RJ आरजे ने अपने गालों पर पढ़ रहे डिम्पल पर उंगली रखते हुए मुस्कुराई वो बस अपनी तारीफ कर रही थी और ऐसा करते हुए पताने उसे कौन सी खुशी मिल रही थी I am air with no wire उसने ये शब इतना जोर से चिलाते हुए कहा था कि वो जिस टेबल पर चड़ी हुई थी वो ही तूट गया और आरजे धडाम से नीचे गिर पड़ी सौभाग्य से उसी समय उर्वेन और बाकी सब वहां पहुँच चुके थे तूटने की आवाज सुनते ही वो सब अंदर भागे जैसे ही उन सबने रेजिस्ट्रेशन ओफिस का दरवाजा खोला सब हैरान रह गए ओफिस पूरा कबार बन चुका था जिस रेक पर फाइल रखी हुई थी सब सरग कर नीचे आगिरे थी लाइट लाम्प सब तूट फूट कर नीचे गिरे पड़े थे टेबल के तूटे हुए टुकडों के बीच आरजे अपना पैर पकड़ कर बैठी थी शायद उसके पैर में चोट लगी थी अर्ख उर्वेन जल्दी से उसके पास आए मानसा यूनी और सिमी भी काफी परेशान हो गई थी आरजे ने सब की तरफ देखा उर्वेन और अर्ख अपने घुटनों केबल बैट आरजे को घूरने लगे कोई भी आरजे को दर्द में नहीं देख सकता था उन्हें ऐसे खुद को घूरते देख आरजे की चेहरे पर मुस्कुराहत आ गई ऐसे क्या घूर रहे हो मुझे कोई पहली बार चोट तो लगी है नहीं मैं तो ऐसे गिरती पढ़ती रहती हूँ इतना कहे उसने अपने पैर को जोर से चटका और अपनी आँखी बंद कर ली शायद उसे दर्द हो रहा था युनी मांसा और सिमी ये देख आरजे के पास आ गई युनी ने कहा क्या कर रही हो तुम आरजे अभी तो चोट लगी है थोड़ा तो आराम करो मांसा ने भी कहा फ्रेक्चर हो सकता है ज़्यादा पैर को मत हिलाओ उसने फिक्र करते हुए कहा सिमी बोली आरजे तुम गिरी कैसे सिमी ने सीधे अपने मन का सवाल पूछ लिया अब आरजे को छोट सब सिमी को हूरने लगे अरजे ने कहा दिख नहीं रहा तुमें आरजे को छोट लगी है इस समय आरजे से सवाल पूछना किसी को पसंद नहीं आया था उरवेन ने कहा अब ही ये सवाल जवाब बंद करो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आएगा इस वक्त आरजे लाइफ का सदस्य आरजे के अलावा कुछ भी सोचे उरवेन आरजे का हुस्सा जाने अंजाने सिमी पर उतार रहा था यूनिय और मांसा ने उसे घूरते हुए चुप रहने का इशारा किया ये सब सुन सिमी की आँखों में आशु आ गए इस वक्त किसी का ध्यान सिमी पर नहीं था सिवाए आरजे के जब RJ ने सिमी की आखों में आसू देखे, RJ हुस्से में चिला दी चप, कोई भी सिमी को एक शब भी नहीं बोलेगा, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा RJ अपनी जीम के किसी भी मेंबर को दुखी नहीं देख सकती थी सिमी तो रो रही थी, ये RJ को ट्रिगर करने के लिए काफी था सब चुप हो गए और सब ने अपना सिर नीचे जुका लिया सिमी ने भी अब सब को घूरते हुए अपने आसू पूंच लिये RJ अपने पैर पर जोर डाल खड़ी हुई, हालांकि अभी भी उससे थोड़ा दर्द हो रहा था पर उसे इस बात की बिल्कुल भी चिंता नहीं थी उर्वेन, अर्ग, मांसा और यूनी उसे सहारा देने के लिए आगे बढ़े पर RJ ने उन्हें हाथ देखा कर रोक लिया RJ कभी इतनी कमजोर नहीं थी, कि उसे किसी सहारे की जरूरत पड़े और दूसरी बात, मेरे लिए RJ लाइफ का हर सदस्य खोड़ से भी ज्यादा इंपॉड़न्ट है अगर तुम सबको मुझसे सवाल करने का हक है, तो सिमी को भी है मैंने कभी तुम सबको एमपलॉई की तरह नहीं संजा, दोस्त की तरह ट्वीट किया है I hope तुम लोग अपनी हलती मान सिमी से माफी मागोगे सब हैरानी से आरजे को देखने लगे, जबकि ये सुनकर सिमी के चहरे पर एक विज़ई मुस्कान थी सिमी ने सबको घूरते हुए अपना मुझ बना लिया किसी को माफ नहीं करने बाली मैं, उसने खुद से कहा आरजे बोली, प्लीस सिमी, मुझे मेरे कमरे तक छोड़ाओ सिमी ने खुशी-खुशी आरजे का एक हाथ अपने कंधे पर रखा और उसे सहारा देते हुए बाहर ले गई आरजे टीम तो अभी भी शौक में थी उन्हें तो अभी भी भरोसा नहीं हो रहा था कि ये कल की आई सिमी के लिए आरजे ने उन्हीं डाटा और माफी तक मांगने के लिए कहा उन्हें लग रहा था आरजे उनसे ज्यादा सिमी को इंपोर्टेंस देने लगी है यूनी ने घुस्से में अपने हाथ पर चूटी काटी मतलब मैं सपना नहीं देख रही हूँ आज ये सच में हमारे उसूलों के खिलाफ हमें उस खलती की माफी मांगने के लिए कह रही है जो हमने कियी नहीं है मांसा भूली मैंने कुछ खलती नहीं किया है तो मैं माफी क्यों मांगू मैंने बस उसे चुप रहने के लिए कहा था सौरी तुम दोनों बॉइज को बोलना चाहिए मानसा ने अर्ग और उर्वेन की तरफ इशारा किया अर्ग ने घुस्से में अपने बालों को पीछे किया नो वे आरजे को चोट लगी थी उस वक्त वो ऐसे बचकाने सवाल कर रही थी उसने एक बार भी आरजे की फिक्र नहीं दिखाई हमारा गुस्सा करना बनता ही है उर्वेन ने खुद को शांत किया चाहे कुछ भी हो चाहे हम आरजे के खिलाफ नहीं जाएंगे आरजे ने हमें न्यू लाइफ दी है हम आरजे के साथ बचपन से हैं हमारा फिक्रमंध होना सही है पर हमें ये नहीं भूलना चाहिए अगर आरजे नहीं होती तो हम चार अब तक बिक चुके होते और तुम दोनों लड़कियां तुम दोनों के साथ क्या होता तुम दोनों अच्छे से जानती हो बहतर यही होगा हम सेमी से सौरी बोलकर बात को यहीं खत्म कर दें औरवेन ने अपनी समझदारी से सब को कन्विंस कर लिया मानसा और युनी ने अपनी नम होती आँखों को बहने से रोक लिया वियार टीम जब तक आरजे है हम कभी दुखी नहीं हो सकते मांसा ने मुस्कुराते हुए सब को देखते हुए कहा सब ने मुस्कुराते हुए एक साथ मांसा को हग कर लिया दूसरी थरफ सिमी आरजे के रूम में आरजे के पैर पर बैंडिज बांद रही थी और आरजे अपनी आखें बंद करके मुस्कुरा रही थी सिमी आरजे को दर्द में भी मुस्कुराते हुए देख हैरान रह गई आरजे आम तोर पर हम सब जब दर्द में होते हैं तो रोते हैं तुम मुस्कुरा रही हो? आरजे ने बिना अपनी आखे खोले जवाब दिया. हजारों लोगों के चहरे पर मुस्कुराहत लाने वाला इंसान छोटे से दर्द से रो पड़ेगा तो कैसा लगेगा? वो इस वक्त काफी शांत नजर आ रही थी. कोई टेंचन नहीं, कोई फिक्र नहीं, बस एक मुस्कान जो हमेशा उसके चहरे पर रहती है. यही बात आरजे को सबसे अलग बनाती थी. चाहे कोई भी परेशानी आ जाए, किसी ने आरजे की आँखों में कभी आँसू तो दूर, उसे दुखी होते हुए भी नहीं देखा था. सिमी ने कुछ सोचते हुए कहा, अगर ऐसा इंसान रोएगा, तो मुझे तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, फिर मुझे भी रोना आएगा. सिमी ने आरजे की तरफ देखा, पर फिर भी दर्ट तो होता है ना? आरजे ने मुस्कुराते हुए अपने आखे खोली और मुस्कुराते हुए अपना पैर सोफे के उपर खीच लिया. सिमी ने कहा, ध्यान से, अभी आरजे तुमारा पैर छीक नहीं हो आए. आरजे मुस्कुराई तुमारी एक मुस्कुराहट मेरे पैर को 100% ठीक कर देगी सिमी ये सुन हसने रगी ये क्या आरजे तुम भी फिल्मों जैसे बाते करने लगी मुस्कुराने से किसी का दर्द कैसे ठीक हो सकता है आरजे ने कुछ सोचने का नाटक किया आरजे ने इशारे से सिमी को अपने पास बुलाया सिमी आरजे के पास आकर बैठ गई उसके बैठते ही आरजे ने जल्दी से अपना बैंडिज खोला और तेजी से बाहर की तरफ भाग गई आरजे पलट कर वापस सिमी के पास आई अब मेरा पैर बिल्गू ठीक है ऐसे मुस्कुराते रहना इतना कहकर वो फिर से रूम से बाहर चली गई सिमी तो बस किसी सदमे में आरजे को देखती ही रह गई ये कैसे हो सकता है अभी थोड़ी देर पहले तो आरजे चल भी नहीं पा रही थी सच मेरी मुस्कान की बज़ा से तो नहीं उसने दो से तीन बार अपनी पलकें जबकाई दब जाकर उसे यकीन हुआ कि सच में उसकी मुस्कान की बज़ा से आरजे ठीक हो गई है सिमी इस बारे में सोची रही थी कि तभी वो चारों अपना सिर जुका कमरे के अंदर आए और घुटनों के बल अपने कान पकड़ कर बैठ गए सिमी ने उन चारों की तरफ देखा और फिर कुछ सोचते हुए मुस्कुरा दी पर जल्दी ही उसने अपनी मुस्कान छुपा नाराज होने का नाटक करने लगी यूनी बोली I'm sorry सिमी मान सभी बोली I'm sorry अर्ग ने कहा मुझे तुमसे ऐसे बात नहीं करने चाहिए थी मैं तो हूँ ही गधा प्लीज मुझे माफ कर दो और वेन ने कहा मैं गलत था सिमी आर्जे हमारी लाइफ लाइन है उसके लिए हम सब थोड़ी ज़्यादा प्रोटक्टिव हैं पर हमें तुमसे ऐसे बात नहीं करने चाहिए थी मैं तो सबसे बड़ा वाला उल्लू हूँ प्लीज हमें माफ कर दो सब ने सिमी की तरफ देखा जो अपनी हसी रोकने की पूरी कोशिश कर रही थी और लगभग कामयाब भी थी योनी ने कहा सिमी प्लीज कब तक नाराज रहोगी दिखो हम सबने कान पकड़े हैं मांसा बोली सिमी अगर तुम हमें इस बार माफ कर दोगी तो हम सब तुम्हारी कोई भी एक विश पूरी कर देंगे सब ने एक आखरी आस के साथ सिमी को देखा तो सिमी अपनी हसी रोक नहीं पाई और उन सब के सामने बे तहाशा हसने लगी उसे ऐसे पागलों की तरह हसते देख सब के चेहरे पर भी मुस्कुराहत आ गई अर्ग ने कहा तुमने हमें माफ कर दिया सिमी यूनी बोली हस रही हो मतलब तुमने हमें माफ कर दिया यूनी ने खुशी से चहकते हुए कहा सिमी बोली हाँ माफ कर दिया पर सब को मेरी एक विश पूरी करने होगी सिमी ने नाट की अंदाज में अपने हाथ की एक उंगली ऊपर कर कहा सब ने हाँ में सिरह ला दिया अर्ग बोला, क्या विश है तुम्हारी, मैं अब भी पूरी कर देता हूँ मन सब बोली, बोलो बोलो, खाने के लिए पकवान, पहनने के लिए स्टाइलिश कपड़े, गहने, जूलरी, क्या चाहिए, मैं सब ला कर दे दूँगी सिमी ने कुछ सोचते हुए कहा, ये सब नहीं चाहिए, वक्त आने पर मांग लूँगी उर्वेन ने अपने चारों तरफ देखते हुए पूछा, क्या आरजे का रूम है, पर आरजे यहां नहीं है, आरजे का है, अब फिर से सब की नजरें सिमी की तरफ चली गई थी, हाला कि इस बार सब समझदारी से काम ले रहे थे, सिमी को आरजे का भागना याद आ गया, भाग गई, क्या, सब हैरानी से सिमी को देखने लगे, सिमी बोली, उसकी पैर में चोट लगी थी, पर फिर भी वो ऐसे भागी जैसे, उसका पैर बिलकुल ठीक हो, मुझे बात समझ नहीं आई, पर मेरी मुस्कान शायद, मेरे स्माइल करने से वो ठीक हो गई, पता नहीं कैसा हो सकता है, पर कैसे, सिमी ने कन्फ्यूज होते हुए कहा, ये सुनकर सब ने चैन की सांस ली, आरजे अब ठीक होगी, अब हमें जादा टेंचन लेने की ज़रूरत नहीं है, युनी ने सब से कहा, मानसा बोली, मुस्कुराने से सब ठीक हो जाता है, वैसे भी हम सब ल लोगों की चहरे पर मुस्कुराहत लाते हैं, हमारी लाइफ में एक स्माइल की खीमत भी करोडों में है, तुम भी जब पूरी तरह से इस आरजे लाइफ को अपना मान लोगी, आरजे को अपना लोगी, तो ये मुस्कुराहत परमनेंटली तुमारी लाइफ का हिस्सा बन पिर तुम भी दूसरों को मुस्कुराते देख, अपना दर्द कब भूल जाओगी, तुमें भी पता नहीं चलेगा। उर्वेन बोला, इलाइन सिर्फ कहने के लिए नहीं है, आरजे लाइफ के प्रत्येक सदस्य के लिए मकसद है। उन सब कध्यान किचन की तरफ गया, आवास सुनकर सब आरजे के रूम से बाहर आ गए। सामने किचन खुला था, जिसमें साफ साफ आरजे बरतनों और मसालों से छेड़ चाड़ करती नजर आ रही थी। हाला कि आरजे खाना बनाने की कोशिश कर रही थी, पर वो जिस तरह से मसाले और बरतन चूचू कर देख रही थी, उसे देखकर ये कह सकते हैं कि वो मसालों और बरतनों से छेड़ चाड़ कर रही थी। ये देख मांसा ने अपना सिर पीट लिया, सभी काफी घबरा गए थे, अर बोला, पिशली भार जब आरजे ने खाना बनाना चाहा, तो उसने सब बरतन तोड़ दिये, सारे मसाले इस तरह पानी में मिला दिये, और सबजी को बिना धोए काटे पानी में डाल दिया, ये त ये सुनकर सिमी को हसी आ गई, यूनी बोली, उसे खाना बनाना पिल्कुल नहीं आता है, पर फिर भी उसे वो काम करना है, जो उसे नहीं आता है, सिमी बोली, क्या आरजे को खाना बनाना नहीं आता है, मुझे तो बहुत अच्छा खाना बनाना आता है, उसने खुद से परिवार को ना छोड़ा होता तो आज वो आर्ख ने बात बदलते हुए कहा अरे ये सब छोड़ो यार अभी आरजे पर ध्यान दो अगर हमने उसे नहीं रोका तो पूरे किचन का सत्यानाश कर देगी वो पांचों किचन की तरफ बढ़ गए सिमी ने भी उनकी बातों पर ज आरजे को कभी उन्हें देखने की जरूरत नहीं पड़ी ये सामने की बजाये छुपकर भी आ रहे होते तो भी आरजे इन्हें बिना देखे बहचान जाते सबके कदम वहीं रुक गए वो चारों सिमी को देखने लगे उनके भाव कुछ इस तरह के थे कि अगर सिमी ने आर पुरीत, सिमी ने उन्हें खुले दिल से माफ करते हुए आरजे के सामने सब सच सच बोल दिया। सिमी बोली, हाँ हाँ आरजे, हमने पक्की वाली दोस्ती कर लिया, अब ये चारों मेरी हर बात सुनेंगे, और इन्होंने तो ये भी कहाये कि ये मेरी एक विश भी पूरी क परेंगे। आरजे ने उन्चारों की तरफ देखा, तो उन्चारों ने मासूम सी शकल बनाकर हामिसर हिला दिया। आरजे सब के सामने आई, चलो खाना बनाओ, मुझे फूख लगी है, आज मैं कुछ भी बाहर का नहीं खाना चाहती। इतना कहें, वो एक बड़े से डाइ आला साता था। सिमी ने सब के उत्रे हुए चेहरे देखे, तो धीर इसे आरजे से कहा, आरजे मैं बनाती हूँ, वैसे भी मुझे बहुत अच्छा खाना बनाना आता है। आरजे बोली, ओके, तुम बना लो। ये सुनकर सब के चेहरे खेल उठे। आरजे ने शरारती मु यूनी बोली, हेल्प तो कर देंगे, पर खाना सिमी ही बनाएगी। तुम तो जानती हो ना आरजे, मेरे हाथ गंदे हो जाते हैं, तो मुझे चिड मचती है। यूनी ने बुरा समू बनाते हुए कहा, आरजे बोली, तुम सब कितना टाइम लगाओगे, जल्दी खाना बन आओ, तुम सब भी अच्छे से जानते हो, मैं एक ही जगा बैठी बैठी बोर हो जाती हूँ, फिर भी मैं बैठी हूँ तो तुम सब सिमी की हेल्प नहीं कर सकते। आरजे ने बच्चों जैसा फेस बनाते हुए कहा, अब कोई मना नहीं कर पाया, और चारों सिमी के साथ कि आरजे ने पीछे की तरफ सरक अपने पैर डानिंग टेबल पर रख दिये, और आराम से स्माइल करते हुए अपनी आखें बंद कर ली। दूसरी तरफ, समय त्रिवेनी घाट के चारों तरफ घूम रहा था, इस आस्त में शायद कहीं तो आरजे दिख जाए, समय आरजे के हमें कुछ और सोचना चाहिए, समय बोला, संधे आरती तक वेट करते हैं, तब भी नहीं आए तो चले जाएंगे, समय ने निराज होकर कहा, आर्यन बोला, तो क्या तब तक हम यहीं बैठे रहेंगे, यह तो धक गया हूं सर, आर्यन ने अपने घुटने पकड़ लिये, सम जब बिल्कुल पसंद नहीं है, कोई मेरी बात को बीच में काटे, तुम्हारा काम है, मेरे ओर्डर्स फॉलो करना, तो चुप चाप वही करो, आर्यन ने गहरी सांस ली, और उसी घाट की सीड़ियों पर बैच गया, कहां फस गया यार, आर्यन खुद को एक रोबोट की त दर्वाजा बंद किया, आज आयुद ने पूरे रास्ते शिवी से बात नहीं की थी, और अब ऐसे दर्वाजा बंद कर लिया था, जैसे कुछ छुपा रहा हो, शिवी, आयुद को क्या हुआ है, जब से आया काफी अजीब बिहेट कर रहा है, मुशे तो अभी भी समझ नह आ रहा है, ये उस वैनेटी वैन के पीछे क्यों भागा, शिवी ने सोचते हुए खुद से कहा, तब ही उसे कुछ याद आया, अरे ये तो आरजे के आरजे लाइफ है ना, वाओ, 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 शिवी खुशी से चहक उठी, आरजे, बहुत चुनाया उसके बारे में, प मुझे उससे मिलना ही चाहिए, पर कैसे, आयोधर समय के रहते मुझे खुद के लिए टाइम कहा मिल पाता है, चौबीस घंटे तो मैं इनके जगड़े सुलजाती रहती हूँ, बहुत हो गया, आप ये दोनों लड़ेंगे, तो मैं इन दोनों के बीच में नहीं आउंगे, बार बार समय इंसल्ट कर देता यार, शिवी ने रोने सी शकल बना ली और चिड़कर अपने कमरे में चली गई, सिमी ने बहुत ही अच्छा खाना बनाया था, सब तो उंगलियां चाटते ही रह गए, सब उसकी तारीफ कर रहे थे, सिमी की खुशी का तो कोई ठिकाना ही न रहे थे, क्योंकि यहां कोई भी उसे उसके मोटे होने की बचे से चड़ाता नहीं था, ना ही कोई उसे जज़ करता था, सब उसके साथ काफी अच्छे थे, खासकर आरजे, सिमी के लिए ये काफी था, खाना खाने के बाद आरजे ने सीधे उरवेन से पूछा, अब तक को आरजे काफी सीरिस रहती थी, इस समय उसके चेहरे पर कोई एक्स्प्रेशन्स नहीं थे, ना स्माइल, ना खुशी, ना दुख, घुसा, कुछ भी नहीं, यही एक समय था, जब सब आरजे से दोस्त की तरह नहीं, आरजे लाइफ में आरजे की टीम की तरह काम करते थे, य अगले ही पल उन सबने अपना सिर्ध जुका लिया, ये देख आरजे सब समझ गई, मुझे लगा ही था, यही होने वाला है, आरजे लाइफ को वर्ल्ट के हर कोने में पॉपिलर करना है, ये इतना आसान नहीं होने वाला, औरवेन बोला, आरजे हम यहां पॉपिलर नहीं ह कोई हमें जानता नहीं है, तो कोई क्यों आएगा, उरवेन ने अपनी बात आरजे के सामने रखी, अरख बोला, हम पर कोई विश्वास नहीं करने बाला आरजे, यहां के लोगों को नहीं लगता कि हम उनकी प्रॉब्लम्स दूर कर सकते हैं, यूनी मानसा और सिमी ने भी अरग और उरवेन की बात में हां में हां मिलाई, आरजे ने कुछ सोचा, तयार रहो तुम सब, उरवेन बोला, क्या सोच रही हो तुम आरजे, आरजे ने कहा, पता चल जाएगा, अभी के लिए तो इतना जान लो, अब तक प्रॉब्लम्स हमारे पास आती थी, अब हम उनक के पास जाएंगे, इतना कहे वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गई, सब ने आरजे की बात मानी, और बिना कोई और सवाल किये, अपने अपने कमरे में चले गए, सबको आरजे पर पूरा विश्वास था, कि आरजे ने जो भी सोचा होगा, उनके लिए बेस्ट ही रहेगा, आजिसे बाद सब तयार होकर हॉल में खड़े होकर, आज सब तयार होकर हाल में खड़े होकर, आज